हे फ्रेंड्स सो हमारे पापा ने हमारे लिए एक साइंस किट मंगा रखा है। तो यहाँ पर मेरी बहन इसे अनबॉक्स कर रही है। वैसे मैं ज़िद कर रही थी इसे अनबॉक्स करने का। तो चलिए, और इसको आप लोग अपने मम्मी पापा के सामने करिएगा और इसे आठ साल से नीचे के बच्चे नहीं कर सकते। इसे जो है आठ साल के ऊपर के बच्चे ही कर सकते हैं। ठीक है तो यहाँ पर मेरे पापा वीडियो बना रहे हैं और हमें देख भी रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ सब मेरे पापा ने मुझे बता रखा कि कैसे कैसे करना है और मैंने भी मैनुअल पढ़ लिया था। तो यहाँ पर भी मेरी बहन इसे अनबॉक्स कर रही है। तो यहाँ पर मैंने अपनी बहन को सिर्फ़ अनबॉक्स करने के लिए कहा है और बाकी जो experiments वगैरह हैं वो तो मैं करूँगी। तो यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें आ रखी है, एक टूल किट भी आ रखा। तो यहाँ पर बहुत सारे केमिकल्स भी दे रखे हैं और ये टू बॉल टूल बॉक्स में बहुत सारे इक्विपमेंट्स और मेज़र करने के लिए भी दे रखे हैं। तो यहाँ पर बहुत सारे कलरफुल से हैं फ़ूड कलर्स हैं और एसिड हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले तो हमें बहुत सारे वो दे रखे हैं टूल्स और यहाँ पर केमिकल्स भी हैं छोटे छोटे बॉक्सेस में। तो ये है बेकिंग सोडा। ओके, अब मैं आप लोगों को नेक्स्ट केमिकल दिखा रही हूँ। इसका नाम है क्रिस्टियल पाउडर। ओके, सो इसका नाम है क्रिस्टल पाउडर, सॉरी। ओके, तो अब मैं आपको नेक्स्ट दिखा रही हूँ। इसका नाम है citric acid. Okay, citric acid, ये बहुत हार्मफुल है वैसे। और ये है अलग अलग कलर के फ़ूड कलर। ये है आ गया हमारा ब्लू फ़ूड कलर और ये आ गया हमारा रोज़ फ़ूड एसेंस। मैं अपने पापा को देखते जा रही हूँ। और यहाँ पर ये आ गया हमारा रेड फ़ूड कलर, मेरा फेवरेट। और यहाँ पर आ गया हमारा ग्लो पाउडर और ये ग्लो करने के लिए होता है। और अभी आ गया हमारा mango food colour. Okay, sorry, mango food essence, थोड़ा सा गड़बड़ हो जा रहा है, सॉरी गाइस। और सो ये सारे कलर्स हैं यहाँ पर। अच्छा, और एक और है यहाँ पर येलो फ़ूड कलर। तो अभी हम इनसे और बहुत सारे experiments करने वाले हैं। और ये है हमारा कॉर्न स्टार्च। फिर अब हमारा नेक्स्ट आ रहा है हमारा विनेगर। विनेगर के साथ तो बहुत सारे एक्सपेरिमेंट किए जा सकते हैं, तो हम दिखाएँगे अपनी आने वाली वीडियोस में और देखना ज़रूर आप लोग हमारी वीडियोस को। तो ये आ गया हमारा ग्लिसरीन फ्लेक्स और यहाँ हम लोगों ने सारा दिखा दिया। और ये थोड़े से कप सारे के इसमें पता नहीं कुछ आ रखा है जिसमें हम लोग रख के करेंगे कलर वलर को मिक्स। और ये इसके साथ बॉल्स आ रखे हैं। और ये आ रखा है हमारा फ्लास्क, ये आ रखा है हमारा टेस्ट ट्यूब।
इसी के साथ हमारा फनल भी आ रखा है एक। ओके, और ये नेक्स्ट है एक स्पून इसको स्ट्रिंग करने के लिए। और ये है एक होल्डर जिसमें हम अपने टेस्ट ट्यूब को रख के कर सकते हैं एक्सपेरिमेंट। और इसके साथ कुछ स्ट्रॉ आ रखे हैं इसको स्ट्रिंग करने के लिए। और ये एक जार आ रखा है जिसमें हम लोग वाटर फिल करेंगे। तो और इसके साथ कुछ बुक्स भी आ रखी हैं और इसमें experiments के बारे में बता रखा है कि कैसे कैसे करना है और पूरा अच्छे से इंस्ट्रक्शंस दे रखे हैं। तो ये मेरे पापा ने अभी हमें पढ़ के भी बता रखा है कि क्या क्या करना है। और ये नेक्स्ट है जिसमें experiments के नाम लिख रखा है। इससे पहली वाली बुक में थोड़े से हार्ड थे मतलब जो experiments था, और इसमें थोड़े इजी इजी से हैं। तो अब हम यहाँ पर एक एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, जिसमें हम लोगों ने इस जार में एक थोड़ा सा वाटर डाला। ओके तो अब हम यहाँ पर डाल रहे हैं रेड फ़ूड कलर। तो यहाँ पर हमने इसकी टू ड्रॉप्स डाली है। ओके सो ये थोड़ा सा कम पड़ गया तो हमने एक और डाली। ओके और फिर हमने इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है। देखिए, कुछ इस तरह से हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया। और फिर इसके बाद हम लोगों को एक और एसिड लेना है। इस एसिड का नाम है सेट्रिक एसिड। तो यहाँ मैंने इसे लिया और इसकी टू स्पून्स डाली और ये खोलते समय थोड़ा सा गिर भी गया था मुझसे। तो यहाँ पर हमने इसकी पहली स्पून डाली, फिर अब हमने इसकी दूसरी स्पून भी डाल दी। अब हम इसमें नेक्स्ट केमिकल डाल रहे हैं जिसका नाम है बेक बेकिंग सोडा। ये अक्सर किचन में भी यूज़ होता है। तो ठीक है तो अभी हमें इसकी भी टू स्पून से डालनी है और ये भी मुझसे गिर गया। मेरे पापा मुझे पीछे से बहुत ज़्यादा डांट रखी कि क्यों गिरा रही हो, क्यों गिरा रही हो। तो यहाँ पर हमने डाल दी इसकी फ़र्स्ट स्पून एंड ये हमने इसकी डाल दी सेकंड स्पून। तो अभी हमें इसको अच्छे से मिक्स भी करना है। तो अभी मैं इसको अच्छे से मिक्स करते जा रही हूँ, ठीक है। तो अभी हमें थोड़ी देर तक इसे ऐसे ही मिक्स करना है जैसा कि उस बुक में लिखा हुआ था, ठीक है। तो मैं अभी बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ इसमें ये पानी डालने के लिए। तो ये हम अभी अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। ओके तो अब हम इसमें डाल रहे हैं वाटर एंड वाटर डालने के बाद आप देखना क्या होता है। सो, देखिए ये हमने वाटर डाला और इसमें अच्छा सा लावा आ गया है। तो इस एक्सपेरिमेंट का नाम जैसे कि मैंने आपको बताया था तो इसका नाम है bubbling ocean.
तो अगला एक्सपेरिमेंट मैं बच्चों से करवा रहा हूँ। ये जो एक्सपेरिमेंट है इसका नाम है आपका नाइट glowing lamp. तो हमने पानी इसमें भर देना है एक बीकर से इसमें मेजरमेंट करके, और इस पर हमने अगला जो केमिकल है उसका नाम है।
क्रिस्टल पाउडर। तो क्रिस्टल पाउडर का एक स्पून हम इसमें पानी में मिला देंगे और ये पानी में मिलने के बाद इसमें जम जाता है और थोड़ा सा टाइम लगता है। तो इसमें हमने एक चम्मच हमने इसमें डाल दिया क्रिस्टल पाउडर और ये क्रिस्टल पाउडर इसमें आपका जम जाएगा थोड़ी देर में और थोड़ा वेट करना है आपने इसके लिए। और अब देखिए ये आपका जम चुका है, थोड़ा वेट करने के बाद हमने देखा और हम इसे अगर उल्टा भी करते हैं तो इसमें से पानी नहीं गिरेगा क्योंकि इसने पानी को ऑब्जर्व कर लिया है और ये एक हार्ड, थोड़ा सा हार्ड बन चुका है इसमें। और अब देखिए इसमें हम डालेंगे अगला केमिकल जिसका नाम है आपका ग्लोइंग पाउडर। तो ग्लोइंग पाउडर को हम इसमें डालने के बाद इसमें थोड़ा सा ऊपर से पानी मिलाएंगे ताकि ये थोड़ा सॉफ्ट हो जाए और ग्लोइंग पाउडर इसमें आपका आसानी से मिल जाए। तो इसमें एक वीकर में हम पानी लेके इसको फिर से फिल करेंगे और इसमें इसे फिल करने के बाद इसे मिक्स करेंगे। तो ये बच्चे प्रैक्टिकल कर रहे हैं, इन्हें काफ़ी अच्छा लग रहा है प्रैक्टिकल। और इस तरह के प्रैक्टिकल आप भी अपने बच्चों को कराइए और ये प्रैक्टिकल आपके बहुत सारे इसमें हो सकते हैं। तो ये केमिकल थोड़े हार्मफुल होते हैं, तो हमेशा जब भी आप करें तो बच्चों को ऐसे हाथ में ना दें और अपने देख रेख में इस प्रैक्टिकल को कराएं। तो ध्यान दें कि थोड़ा सा आप केयरफुली इस प्रैक्टिकल को कराएं और करने के बाद आप इसे कंप्लीट हो जाए जब प्रैक्टिकल तो आप उसके बाद हाथ अच्छे से धो लें ताकि केमिकल आपका, आपको हार्म ना करे। तो इस तरह से इसे पूरा अच्छे से मिलाने के बाद आप देखेंगे और हम एक बार इसे किसी अंधेरे कमरे में ले आते हैं कि क्या ये ग्लो कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो देखते हैं एक अंधेरे कमरे में, देखिए ये ग्लो करने लगा। तो ये ग्लोइंग पाउडर के कारण ग्लो कर रहा है। इसे हम थोड़ा सा और अंधेरे में देखते हैं तो ये ग्लो कर रहा है और अगर हम इसे रात को देखेंगे तो शायद ये नाइट लैंप की तरह काम करेगा।
अगर वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.